नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel super technicals पर। तो दोस्तों, आज की video में आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने घर बैठे-बैठे अपने फ़ोन से अपनी गाड़ी का insurance ले सकते हैं, फोर व्हीलर हो या टू व्हीलर हो किसी का भी। तो इसके लिए सिंपली आपको अपना क्रोम या गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है vehicle insurance या vehicle insurance चेक लिख के आप सर्च करेंगे। काफ़ी सिंपल प्रोसेस है, तो आप लिखेंगे और ये सर्च कर लेंगे। देखिए मैंने लिख लिया है, अब इसको सर्च करते हैं और सर्च करेंगे। देखिए यहाँ बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी, जैसे policy bazaar है, इसके बाद टाटा ए आई जी है और भी जितनी भी वेबसाइट्स होंगी यहाँ पे आ जाएंगी। पर आजकल यहाँ पे जो टॉप ट्रेंडिंग है चल रहा है वो चल रहा है ackno का। तो मैं आपको इसमें बता रहा हूँ, सबकी प्रोसेस लगभग सेम रहती है। तो चलिए मैं इस वेबसाइट को ओपन कर रहा हूँ ackno की, और इसके बाद आपको आगे की प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। देखिए ये आ जाएगा। अब यहाँ पे आप अपनी car या bike जो भी हो आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मेरे को car का करना है तो मैं यहाँ पे car सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। अब इसके बाद आपकी bike हो तो आप bike सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आपको अपनी गाड़ी का नंबर यहाँ पे नीचे डालना होगा। तो चलिए मैं अपनी गाड़ी का नंबर यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ, अपने फोर व्हीलर का नंबर मैं डाल रहा हूँ। आपकी bike होगी तो आप bike का नंबर डालने के बाद यहाँ पे चेक प्राइसेस के ऊपर टैप करेंगे। ठीक है, चलिए अब चेक प्राइसेस के ऊपर टैप करेंगे। अब देखिए ये पूछ रहा है कि आपने अपने पहले पॉलिसी में कोई क्लेम किया है कि नहीं किया है और आपकी गाड़ी में सीएनजी लगी है कि नहीं लगी है। तो ये आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ आप आगे कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ नो को। यदि आपने यस किया है तो यस कर लेंगे और उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। देखिए यहाँ आपको प्लान्स होंगे, तीन प्रकार के प्लान्स होते हैं। एक कॉम्प्रहेंसिव प्लान, इसके भीतर में यदि आपकी गाड़ी को कोई डैमेज होता है और यदि आपकी गाड़ी किसी को डैमेज करती है तो दोनों ही चीज़ें इसके भीतर में कवर होती हैं। आप चाहें तो इसके भीतर जाकर डिटेल भी चेक कर सकते हैं, व्यू डिटेल में जाके। और दूसरा होता है जीरो डेप्रिसिएशन प्लान, तो ये सबसे बेटर होता है, पर इसमें इसकी कॉस्ट आपको ज़्यादा पड़ेगी। इसके भीतर में यदि आपकी गाड़ी का जो भी पार्ट्स डैमेज होता है उसका हंड्रेड परसेंट अमाउंट आपको रिटर्न मिलेगा आपके क्लेम में। और इसके बाद आपको काफ़ी सुविधा भी मिल जाती है, बहुत सारी चीज़ें इसके भीतर होती है। मेन यही होता है कि आपको जो भी अमाउंट लगती है वो हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिलेगी। और इसके बाद होता है तीसरा जो होता है थर्ड पार्टी प्लान, तो ये सबसे सस्ता पड़ता है। ये नीचे में है, मैं इसको आपको दिखा भी देता हूँ। थर्ड पार्टी प्लान ये फोर व्हीलर का दिखा रहा हूँ इसलिए आपको थोड़ा कॉस्टली दिख रहा होगा। देखिए ये है थर्ड पार्टी प्लान, इसके भीतर में आपको केवल जो आपकी गाड़ी से दूसरे को डैमेज होता है वही बस कवर होता है। तो आप तीनों में से कोई भी ले सकते हैं। अब प्लान सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे। तो जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने एडॉन्स प्लान आएगा कि ड्राइवर और पैसेंजर की safety के लिए आप यदि insurance लेना चाहते हैं तो इतने रुपए दे के आप उसको ऐड कर सकते हैं। ज़रूरत के अनुसार आप ऐड कर लेंगे और ज़रूरत नहीं है तो नहीं करेंगे। उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे आपको आपकी ईमेल और मोबाइल नंबर आपको फिल करना है।
और नीचे जो आपको प्राइस दिख रहा है ये डिफरेंस अमाउंट है। अब ये जीएसटी लेके है, पहले में जीएसटी नहीं था, अब यहाँ पे आप इसने जीएसटी ऐड कर लिया है। अब यहाँ पे हम पे नाउ करेंगे तो जो मोबाइल नंबर आपने दिया होगा उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, तो ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। अब चलिए सबमिट कर देते हैं ओटीपी को। अब यहाँ पे आपको सारे पेमेंट मेथड मिल जाएंगे कि आप कैसे पेमेंट करना चाहते हैं, UPI, net banking, credit card, debit card, जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपली यूपीआई फ़ोनपे से कर रहा हूँ। यदि आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से करते हैं तो आपको उसकी डिटेल फिल करनी होगी। तो यहाँ मैं फ़ोन पे सेलेक्ट करके पे नाउ के ऊपर टैप कर रहा हूँ। आप इसके बाद आपको ये फ़ोन पे या जो भी आप यूपीआई चूज़ करेंगे उस पर रिडायरेक्ट करेगा और आपको यहाँ पे सिंपली आपको यूपीआई का पिन डालना है और आपकी पेमेंट हो जाएगी। देखिए जैसे यहाँ पे ये पेमेंट हो गई है। अब आपका जो insurance है उसकी पेमेंट पेड हो चुकी है। अब आपको केवाईसी करनी होगी। तो केवाईसी के लिए सिंपली आपको ये जो नीचे जो स्टार्ट केवाईसी का है बटन, उसके ऊपर टैप करना है, स्टार्ट केवाईसी। अब देखिए यहाँ पे आप केवाईसी जो है वो दो प्रकार से कर सकते हैं, एक पैन कार्ड से कर सकते हैं और दूसरा आधार कार्ड से। तो पैन कार्ड से काफ़ी सिंपल है और आधार कार्ड से थोड़ा आधार की O T P, O T P verify होती है। तो मैं यहाँ पे पैन कार्ड से कर रहा हूँ, आप चाहें तो आधार कार्ड से भी कर सकते हैं। तो चलिए प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। अब यहाँ पे आपका नाम पूछेगा तो आपको जो आपके जो भी आपने आईडी यूज़ की है उसमें जो नाम होगा वो आपको एक्यूरेट नाम डालना है। तो वो एक्यूरेट नाम आप फिल कर देंगे और फिल करने के बाद आप आगे नेक्स्ट करेंगे। चलिए कंटिन्यू करते हैं हम और कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे देखिए आपका, जैसे यहाँ मैंने पैन सेलेक्ट किया तो पैन नंबर पूछ रहा है। यदि आपने आधार सेलेक्ट किया होगा तो आधार नंबर पूछेगा और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ पूछेगा। ये लिखने के बाद आप कंटिन्यू कर देंगे, प्रोसीड करेंगे और आपकी केवाईसी डन हो जाएगी। केवाईसी आपकी डन हो गई है, अब ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम बैक टू होम जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये हमारी केवाईसी डन हो चुकी है। अब इसके बाद हमको इसको डाउनलोड करने के लिए बैक टू होम के ऊपर टैप करेंगे यहाँ नीचे, ठीक है। बैक टू होम के ऊपर जैसे ही टैप करेंगे तो ये आपको होम पेज पे ले आएगा यहाँ पे। अब यहाँ पे आपकी पॉलिसी यहाँ पे शो होगी, तो उस पॉलिसी के ऊपर आपको टैप करना है। ये आपको मेल भी कर देंगे आपकी मेल आईडी पे। अब डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको डाउनलोड के ऊपर यहाँ जो बार दिख रहा है डाउनलोड के ऊपर आप टैप करेंगे और उसके बाद आपसे पूछेगा कि आप किस में डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप सिंपली पीडीएफ चूज़ कर लेंगे और पीडीएफ चूज़ करते ही आपके फ़ोन पे ये पॉलिसी को डाउनलोड हो जाएगी, ये पॉलिसी, ठीक है। देखिए यहाँ देखिए ये हमारी डाउनलोड हो गई हमारे फ़ोन पे। अब हम अपनी ज़रूरत के अनुसार इसको यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.